घर में बरकत क्यों नहीं होती? यह तीस काम बनते हैं गरीबी की वजह। नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज के समय में हर किसी की यह शिकायत होती है कि हमारे घर में बरकत नहीं है, पैसे में बरकत नहीं है, घर में हमेशा परेशानी रहती है। पैसा होने के बावजूद भी जरूरतें पूरी नहीं होती। यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले आपको इस परेशानी की वजह ढूंढनी होगी और फिर उस वजह को जड़ से खत्म करना होगा जो हमारे घर की बरकत को खत्म करती है और हमेशा परेशानियां पैदा करती है। आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत से ऐसे कामों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपके घर में बरकत होने से रोकते हैं या ऐसे काम जिन्हें करने से गरीबी आती है और जिंदगी में परेशानियों की वजह बनते हैं। तीस ऐसे काम जिन्हें करने से आपके घर में कभी बरकत नहीं होगी। अगर आप भी अपने घर में गरीबी, तंगी और बरकत न होने से परेशान हैं तो आप इन चीजों और इन कामों को आज से ही करना बंद कर दीजिए, जिनके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। यदि आप इन बताए गए कामों से दूर रहेंगे तो आपके घर से गरीबी दूर हो जाएगी और बरकत दोबारा लौट आएगी। दोस्तों, आज का यह वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, इसलिए इसको अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें। एक, नहाने की जगह पेशाब करना। अगर आप भी अपने घर में जाने अनजाने में नहाने की जगह पर पेशाब करते हैं तो यह आपके के घर में गरीबी की वजह बन सकती है। दो, टूटी हुई कंघी से कंघा करना। अगर आप भी टूटी हुई कंघी से कंघा करते हैं तो ये अशुभ माना जाता है। तीन, रिश्तेदारों से बदसलूकी करना। कई लोगों की आदत होती है अपने रिश्तेदारों का मजाक उड़ाने की। चार, रात के वक्त झाड़ू लगाना। रात के वक्त झाड़ू लगाना भी अनुचित माना जाता है। ऐसा करने से भी घर में बरकत नहीं होती। पांच, टूटा हुआ सामान इस्तेमाल करना, जैसे टूटे हुए बर्तन में खाना खाना आदि, ऐसी चीजें जिन्हें हम रोज इस्तेमाल करते हैं। ऐसा करने से माता लक्ष्मी रूठ कर चली जाती हैं। छह, मेहमान के आ जाने पर नाराज हो जाना। हम में से बहुत लोग कुछ मेहमान के आ जाने पर मुंह बना लेते हैं, बस उनके जाने का इंतजार करते रहते हैं, जो कि ऐसा करना ठीक नहीं, क्योंकि मेहमान भगवान के समान होता है। सात, दांत से नाखून काटना। दांत से नाखून काटने से ना तो बरकत होती ही है, साथ ही नाखून भी खराब होते हैं। आठ, आमदनी से ज्यादा खर्च करना। आमदनी से ज्यादा खर्च करने की आदत आपको एक दिन गरीब बना देती है। नौ, बुरे ख्याल करना। किसी के बारे में हमेशा बुरा सोचना या मन में गलत ख्यालों का लाना भी अच्छा नहीं होता। दस, कब्रिस्तान में हंसना। कब्रिस्तान या शमशान घाट में हंसना भी अशुभ माना जाता है।
ग्यारह खड़े खड़े पजामा पहनना, बुजुर्गों के अनुभव से खड़े खड़े पजामा या पेंट पहनना भी अच्छा नहीं होता। बारह औरत का खड़े खड़े बाल बांधना, बहुत सी औरतें खड़े खड़े बाल कंघी करती हैं या बांधती हैं। उनकी यह आदत भी गरीबी का सबब होती है। तेरह सुबह सूरज निकलने तक सोते रहना, देर से जागना, सुबह जल्दी उठने के बहुत अच्छे अच्छे फायदे होते हैं। चौदह पेड़ के नीचे पेशाब करना, पेड़ के नीचे पेशाब करना भी गलत माना जाता है। इससे भी घर में गरीबी आती है। पंद्रह टॉयलेट के अंदर बातें करना, आज के जमाने के लोग बहुत ज्यादा बिजी रहते हैं, इसलिए वे टॉयलेट के अंदर भी मोबाइल आदि के जरिए बातें करते हैं। सोलह उल्टा सोना, बहुत से लोगों को उल्टा लेटने से अच्छी नींद आती है, जबकि उन्हें पता होना चाहिए कि उनकी यह आदत बहुत बुरी है। सत्रह बाएं पैर से पजामा पहनना, बाएं पैर से पजामा पहनना या चप्पल पहनना भी अशुभ माना जाता है। अठारह पीने का पानी रात में खुला छोड़ना, पीने का पानी रात में खुला नहीं छोड़ना चाहिए। उन्नीस दांत से रोटी काट के खाना, दांत से रोटी काट काट के खाना भी अशुभ माना जाता है। बीस हाथ धोए बगैर खाना खाना, बिना हाथ धोए खाना खाने से भी घर में बरकत खत्म हो जाती है। इक्कीस अपनी औलाद को हर वक्त कोसना, हर वक्त अपनी औलाद को लड़ते डांटते रहना भी अच्छा नहीं होता, इससे ईश्वर नाराज हो जाते हैं। बाईस दरवाजे पर बैठना, कुछ लोगों की दरवाजे पर बैठने की आदत होती है या उन्हें अच्छा लगता है, जबकि ऐसा कहा जाता है कि दरवाजे की तरफ सर करके सोना भी नहीं चाहिए। तेईस लहसुन और प्याज के छिलके जलाना, कुछ औरतें प्याज लहसुन आदि के छिलके निकालकर फेंकने के बजाय चूल्हे में ही जला देती हैं, जिससे अन्न की बरकत चली जाती है। चौबीस मोमबत्ती या चिराग को फूंक मारकर बुझाना, आपने अपने माँ-बाप या अन्य किसी बुजुर्ग से यह सुना होगा कि मोमबत्ती, अगरबत्ती आदि जैसी चीजों को फूंक से नहीं बुझाना चाहिए। पच्चीस झूठी कसम खाना, झूठे वादे करने से भी इंसान के जीवन में परेशानियां आ जाती हैं। छब्बीस उल्टा चप्पल देखकर उसे सीधा ना करना, यदि आपको उल्टा चप्पल दिखाई दे तो उसे तुरंत सीधा कर दें, क्योंकि यह चप्पल भी आपके जीवन में बहुत बदलाव कर सकती है। सत्ताईस घर में मकड़ी के जाल का होना, घर में मकड़ी का जाल का होना उजाड़ की निशानी बताई जाती है, इसलिए घर में मकड़ी का जाल नहीं रखना चाहिए। अट्ठाईस घर में कचरा रखना, बहुत से लोग अपने घरों में साफ सफाई नहीं रखते हैं। उन्हें बता दें कि बड़े बूढ़ों के अनुभव से यह काम भी बरकत न आने की वजह बनती है। उनतीस दान नहीं देना, दान नहीं करने से भी घर की बरकत चलती जाती है और गरीबी आ जाती है। तीस निष्कर्ष, यह वह चीजें या काम है जिन्हें करने से आपके घर में बरकत नहीं होती है और ये चीजें घर में गरीबी लेकर आती है।
ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो हमारे बड़े बुजुर्गों ने अपने तजुर्बे से बयान किया है और ऐसे कामों को करने से मना किया है। यदि आप भी चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा बरकत बना रहे तो आप भी इन कामों को करने से परहेज करें। इन कामों से निजात पाने की हर मुमकिन कोशिश करें, तभी आपके घर से गरीबी और परेशानी दूर हो सकती है। तो उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके बहुत काम आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करें और साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।